हेलो गाइज वेल्कम बैक टू मैं चैनल ऑफिस्यल एम राओ गाइज इस वीडियो में लोग देखेंगे क्लास थर्ड मैट्स के फर्स शेप्टर के कोशन आंसर उनका सलूशन तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं पहला चैप्टर का नाम है हाउज आप नंबर्स यानि संख्याओं का घर पहला कोशन है राइट इन वर्ड्स संख्याओं को सब्दों में लिखिए तो सबसे बहले लिखा है 3435 यानि कि 3435 3435 नेक्स्ट है 5041 5041 इस तरीके से संख्याओं को सब्दों में लिख लेंगे उसके बाद अब चलेंगे राइट इन फिकर्स यानि कि संख्याओं को अंकों में लिखू इसमें लिखा 7812 तो इसको लिखेंगे 7812 उसके बाद 9028 यानि कि 9028 इस तरीके से इसको कॉंप्लीट कर लेंगे कोशन नमबर थर्ड आता है फिल इंदी ब्लैंक्स फिल इंदी ब्लैंक्स में क्या करेंगे इसमें नमबर्स दिये गए 845 इसको फाइब की जगए यानि बंस की जगए कौंसर डिजिट रिपलेस होगा यह होगा फाइब फाइब बंस हो गया उसके टैंस की जगए फॉर टैंस एंड एट हंडड़ यानि पांच इकाई चार दाई और आठ सेकड़ा उसके बाद तीन साथ पांच चार तो इसको जगए चार बंस हो जाएगा यानि की चार इकाई फाइब टैंस यानि पांच दाई सेवन अंड्रेड यानि की साथ सेकड़ा थ्री थाउजेंड यानि तीन हजार तो यह फिलिंदी ब्लैंक्स कंप्लीट हो जाएगा नेक्ट कोश्चन नमबर फॉर कोश्चन नमबर फॉर है आपजेर में सॉल इन्होंने अल्रेडी एक कोश्चन कर दिया है यह वाला तरीके से इसको कि का अगई फॉलो करना फैषिक है फाइफव ऒफऊ फॉर थ्री टूसरी यहां पर फाइब नाएंगे उसका जिटने डिजिट यहां चूट जाएगे फमीवरल दिया न गा दिन पोसी तरीके है इने का उनिस्टने होटे कि लिए फिर इतना यह 1000 प्लस जीरो जीरो प्लस 80 प्लस 5 इसी तरीके से 6328 को लिखेंगे 6000 प्लस 300 प्लस 20 प्लस एट अब देख लिए थें क्वेशन नंबर 5 क्वेशन नंबर 5 है फिल इन दी ब्लैंक जो विस्तार रूप है उसको संचिप्त में लिखना है इसको यह लिखा है 6000 प्लस 400 प्लस 20 प्लस बन तो यह जाएगा 6421 नेक्स्ट है 5000 प्लस 600 प्लस 610 प्लस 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 पूर वन यह इसको सब्दों में लिख दिया है तो यहां इसको लिखेंगे 5664 तो स्टों नम्मब्र 6 पूट्ट दी करेक्ट साइन लेस इक्वल ग्रेटर वेट्विन दी नमबर गिवन बिलोग यह जो नमबर दिये गे उनमें चोटा बड़ा और बराबर का चिन लगाना है तो चलिए देखते हैं सबसे पहले नमबर क्या है 365 यानि 365 और 412 तो इन में कौन सा नमबर बढ़ा है तो इसमें यह नमबher बढ़ा है तो YESहन इस तरी के देख लग जाएगा उसके बात 678 और 710 इसमें भी यह नमबर बढ़ा है कि तरफ यह निसान लग जाएगा 5672 और 4342 तो इसमें बढ़ा है नमबर 5672 नेक्स्ट है 8,775 और 6,281 तो इसमें नमबर हो जाएगा 8,775 उसके बाद 8,699 और 8,699 यह तो यह दोनों नमबर एक्वल है तो यहाँ इक्वल का चिन लगेगा उसके बाद 8,815 और 7,399 तो इसमें यह नमबर हो गया 8,815 तो इस तरीके से ही मैस पिल इन दी ब्लैंक कम्प्लीट हो जाएगा करेक्ट साइन वाला लाश कोश्चन देख लेते हैं लाश कोश्चन है सुरी कोश्चन नमबर 7 ए कम्प्लीट दी डिसेंडिंग एंड एसेंडिंग और इसको बढ़ते और गड़ते करम में लिखना है तो इसमें 3154 एन 3154, 3155, 3156 उसके बाद नेक्ट नमबर आएगा है यह है बढ़ते करम में तो 3157 उसके बाद 3158, 3159, 3160 and 3161 इस तरीके से यह एसेंडिंग और कम्प्लीट हो जाएगे यह बढ़ते करम में अब देख लेते हैं इसको गड़ते करम में तो यहाँ आपन नमबर लिखा है 4,335, 4,334 उसका 4,333 उसके बाद आएगा 4,332, 4,231, 4,330, 4,329 and 4,328 तो यह होगा यह बढ़ते करम में अब नेक्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नमबर एट मैस्टी क्रेक्ट पेर तो क्रेक्ट पेर क्या है इसको मैस्टी फॉलिंग करनी है तो इसमें लिखा है 4,300 बन तो यह हो जाएगा 4,000 प्लस 300 प्लस 0 प्लस 1 उसके बाद 6,052 उसको लिखेंगे 6,000 प्लस 0 प्लस 50 प्लस 2 उसके बाद 9,254 उसको लिखेंगे 9,000 प्लस 200 प्लस 50 प्लस 4 उसका लाश्ट आता है 8,470 तो इसको इस तरीके से लिखेंगे 8,000 प्लस 400 प्लस 70 प्लस 0 इस तरीके से यह मैच दी प्रेक्ट प्यर कर लेंगे तो गाईच कैसा लगा अचका वीडियो कमेंट करके जरूर बताएगा और वीडियो को शिर्कत दीजिए अगर आप फेस्बूक को देख रहे हैं तो प्लीज को फॉलोवल लीजिए और